हेलो फ्रेंड्स, creative food में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बाजार जैसा khakhra घर पे कैसे बनाते हैं ना, इसकी रेसिपी देखने वाले हैं। तो ये बनाने में बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इसे एक बार में बना के महीने भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हो। बच्चों को झटपट से नाश्ते में देना है या फिर आपको ट्रैवल में लेके जाना है तो इसके लिए बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं। गार्लिक बटर khakhra बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे आठ से दस लहसुन की कलियाँ लेते हैं। उसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं और इसे थोड़ा हम कूट लेते हैं। इसे अच्छे से कूटने के बाद हम इसे साइड में कर देते हैं और इसे एक बाउल में हम दो कप गेहूं का आटा डाल देते हैं। उसके बाद हम इसमें वन थर्ड कप बेसन डाल देंगे। तो हमने ना यहाँ पे ये बारीक वाला बेसन लिया है। अब हम उसमें कुटा हुआ लहसुन और जीरा डाल देंगे। तो ये ना हमें कूट के ही लेना है, जिससे कि ना इसका टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और पाव चम्मच अजवाइन डाल देंगे। आप ना चिली फ्लेक्स की जगह पे लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, आधे छोटे चम्मच काला नमक, स्वादानुसार नमक डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे कि ना इसका कलर अच्छा आएगा। अब हम इसमें एक टेबलस्पून बटर डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसका आटा लगाएंगे। आटे को गूंदने के लिए हमने यहाँ पे ये रूम टेम्परेचर वाला पानी लिया है। यहाँ पे हमें रोटी के लिए हम आटा जैसे गूंदते हैं ना, उससे हमें थोड़ा सा सख्त आटा गूंदना है, जिससे कि हमारा khakhra क्रंची क्रंची बने। ये देखिए, हमने यहाँ पे एक कप पानी लिया था, उसमें से ये थोड़ा बच गया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं और इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके ऊपर फिर से ऑयल लगा लेते हैं और इसे अच्छे से मसल लेते हैं, जिससे कि हमारा khakhra अच्छे से बने। हम ना यहाँ पे गार्लिक बटर khakhra बना रहे हैं। अगर आपको मेथी का khakhra बनाना है तो आप इसकी जगह पे मेथी डाल दीजिए, तो आपका मेथी का khakhra बन जाएगा। तो यहाँ पे हमने आटे को अच्छे से मसल लिया है। तो चलिए अब हम इसे बेलते हैं। बेलने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा आटा लिया है। अब हम इसके ऊपर गेहूं का आटा लगाएंगे और इसे बेल लेते हैं। हमारे khakhra की साइज़ एक जैसी हो, इसीलिए हम डब्बे का कोई भी ढक्कन या फिर ऐसी जो बड़ी वाली प्लेट होती है इसका इस्तेमाल करके इसको ऐसे राउंड शेप दे देंगे। अब हम खाखरे को पैन के ऊपर डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखा है। हमें ना खाखरे को हमेशा लो फ्लेम पे ही पकाना है, जिससे कि हमारा khakhra अच्छे से क्रंची बने। एक साइड से थोड़ा सा सेकने के बाद हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं और दूसरी जगह से भी थोड़ा सा सेकने देंगे। उसके बाद हम इसे ऊपर से ऐसे दबा दबा के सेकेंगे, जिससे कि क्या होगा, हमारा khakhra क्रंची बनेगा। आप यहाँ पे ऐसे नैपकिन का भी यूज़ कर सकते हो या फिर कटोरी का यूज़ कर सकते हो या फिर लकड़ी का जो आता है ना सेकने के लिए, उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो हम यहाँ पे नैपकिन की मदद से अच्छे से इसे दबा दबा के सेकेंगे। जब तक khakhra हमारा क्रंची ना बन जाए तब तक हमें इसे ऐसे सेकना है। तो एक khakhra बनाने के लिए हमें पाँच से सात मिनट लगते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे पाँच से सात मिनट के बाद khakhra हमारा अच्छे से बन चुका है। अब इसी तरीके से हम बाकी के खाखरे भी बना लेते हैं। तो ये देखिए, हमारे यहाँ पे garlic butter khakhra बन के एकदम रेडी हो चुका है। दो कप आटे में हमारे यहाँ पे ये लगभग तेरह khakhra हो चुके हैं। तो आप देख सकते हो कितना ये बाज़ार जैसा इसका कलर आ चुका है और इसका टेक्सचर भी बिल्कुल बाज़ार जैसा आया है। khakhra को एक बार बनाने के बाद ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। आप एक महीने तक भी इसे आराम से खा सकते हो। तो है ना ये बहुत ही आसान रेसिपी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। अगर आप creative food में नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें। Thank you.